नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो की जानकारी को लेकर के। दोस्तों, हमारे देश भारत में अनेक प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। दोस्तों, इनमें से ऐसे बहुत से पेड़ पौधे होते हैं जो हमारे ही आसपास में पाए जाते हैं, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण हम इसे अच्छी तरह से पहचान नहीं पाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने ऐसी एक वृक्ष का जानकारी दूंगा जिसका नाम है तेंदू। जी हाँ दोस्तों, इसे हिंदू में तेंदू, काला तेंदू के नाम से जानते हैं। इसका संस्कृत नाम है कालास्कंद। दोस्तों, इसे आपके यहाँ किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह वृक्ष मध्यम आकार का होता है। दोस्तों, इसकी लकड़ी काली और चिकनी रंग की होती है। आप बीड़ी देखे होंगे। दोस्तों, इसके पत्ते से ही बीड़ी बनाया जाता है। इसके पुष्प पीले रंग के और गुच्छे में होते हैं। इसके फल देखिए अंडेकार और नुकीले होते हैं। इसके फल पीले और नारंगी रंग के होते हैं। कच्चे फल हरे रंग के, भूरे रंग के होते हैं। दोस्तों, फल तोड़ने से चीकू की समान गूदे निकलते हैं। दोस्तों, यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसके जो वृक्ष होते हैं वो गर्मी के दिनों में पूरी तरह से वृक्ष में फल लग जाते हैं। दोस्तों, तेंदू का जो वृक्ष होता है वह कसाय, कसा, कफ तथा पीस का नाश करने वाला होता है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त यह प्रमेह, खत का शोधक और पित्त का नाश करता है। दोस्तों, यह खून को बढ़ाता है और इसमें विटामिन ए भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। पके फल जो आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करता है। दोस्तों, यह बहुत ही स्वादिष्ट होता है और पाचक होता है। यह पाचन शक्ति को सुधारता है और पेट को साफ रखता है। दोस्तों, चलिए बताता हूँ औषधि कार्य में इसका प्रयोग कैसे किया जाता है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे नई वीडियो का जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, तेंदू के पके फल को लेकर इसका रस निकालकर इस रस में थोड़ा पानी मिलाकर गरारा करने से मुंह में छाले होना, बदबू आना, ये सारे चीज़ मिट जाते हैं। दोस्तों, यह अतिसार यानी दस्त में काफ़ी फायदेमंद होते हैं। इसके लिए तेंदू की ऊपरी छाल को ले इसे कूट कर इसका काढ़ा बनाएं। इस काढ़े को दिन में तीन चार बार पीने से दस्त खत्म हो जाता है। दोस्तों, यह मलेरिया रोग में काफ़ी फायदेमंद है। इसके लिए इसके पेड़ की छाल का काढ़ा बनाकर रोज़ाना दिन में तीन बार पीने से एक एक कप की मात्रा में आपकी एक महीने तक सेवन करने से आपकी मलेरिया ज्वर खत्म हो जाता है। दोस्तों, गर्मी के मौसम में इसके फल की जूस बनाकर पीने से आपकी गर्मी में जो लू लगने की समस्या है वो नहीं होती है। दोस्तों, अगर सुबह इसके तीन फल का सेवन एक महीने यानी कि तीस दिन इसका सेवन करते हैं तो आपके अंदर napunsakta खत्म हो जाती है, आपकी धातु पुष्ट होता है, मतलब जो यौन दुर्बलता समस्या आता है उससे यह छुटकारा दिलाता है। जो लोग pathri से पीड़ित होते हैं वह लोग तेंदू का फल जरूर खाना चाहिए। दोस्तों, pathri के लिए तेंदू का तीन फल सुबह खाने से pathri खत्म हो जाते हैं। आपको इसके फल दो सप्ताह तक खाने से गुदे के पत्थर ही समाप्त हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थे आज की छोटी सी जानकारी। हमारे वीडियो आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और अभी तक आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।